आप लोग देख सकते हैं कि वरुन धवन जो है इस वक्त शादी के वेन्यू दव मैंचन हाउज अली बाग पहुँच चुके हैं और अभी मीडिया के सामने खड़े होके वो पोस्ट कर रहे हैं और नताशा दलाल के साथ उनकी शादी वरुन से वरुन की शादी नताशा दला के साथ 24 जन्वरी को होने वाली है वरुन अभी अभी मैंचन हाउज में गये हैं नताशा दलाल दमैंचन हाउज 22 तारीक को पहुच गई थी वरुन धवन के जो परिवार वाले हैं नताशा दलाल के जो परिवार वाले हैं तमाम वह 22 तारीक को दो मैंचन हाउज पहुच ग हमें ये भी पता चला है कि जाने माने जो फिल्म डिरेक्टर है शशांग खेतान जिनों ने वरुन धान के साथ बद्रिनाद की दुलनिया और हम्टी शर्मा की दुलनिया जैसी दो फिल्में डिरेक्ट की थी वो भी उस पार्टी में शामिल थे शशांग भी शादी में शामि मैंचन हाउस पहुच चुके हैं तमाम रस्में 23 तारीक से याने आज से शुरू होने वाली हैं संगीत होगा हल्दी होगी मेहंदी होगी और यहां पर 40 से 50 महमानों के बीच में ही की मौझूदगी में ही यह शादी होगी ऐसा हमें पता चला है कि 40 महमान से जादा नहीं हो सकत चालीस या पचास के बीच ही होंगे यहां पर मैंचन हाउस की खासियत यह है कि एक लक्शरी रिजॉर्ट है और यहां पर सिर्फ 25 कमरे ही उपलब्ध हैं और यहां पर शशांग खैतान के अलावा अगर बॉलीवूड से की बात की जाए तो कुनाल कोहली जो है डिरेक्टर वो उनकी मासी लगती है वो भी यहां पहुंचे हुए है ऐसी खबर है कि करन जहर यहां पर शादी के दिन पहुंच सकते हैं मैं आप लोगों को दिखाना चाहूंगा कि शादी की जगा पर किस तरह का पुलिस बंदुबस किया गया है यहां पर तमाम पुलिस वाले में यहां पर नाकबंदी भी की गई है ताकि यह शादी जो है जो 24 जनवरी को होने वाली है वो स्मूदली हो जाए यहां पर किसी तरह की कोई दिक्कत पेशना आए कैमरामेन रवी पांचाल के साथ रवी जैन एबीप न्यूज अली बाग ABP News आपको रखे आगे